Bulbul Ki Khushiyan Par Dristi ने लगाई नज़र, दृष्टि की बातों को सुनकर बुलबुल के मन में जागा डर। Colors TV के शो Mera Balam Thanedaar के अपकमिंग एपिसोड में हमें यह देखने मिलेगा, जैसा कि शादी के जोड़े में वीर और बुलबुल हो चुके हैं तैयार और यहाँ पर शादी की रस्मों को शुरू करने से पहले बुलबुल आती है घर के मंदिर में दिया जलाने के लिए, जहाँ पर बुलबुल काफ़ी ज़्यादा खुश नज़र आ रही है, क्योंकि जहाँ एक तरफ उसके मन में ये संकोच है कि वो अभी भी नाबालिग है, वहीं दूसरी तरफ उसे इस बात की खुशी है कि वीर और बुलबुल का रिश्ता अब प्यार से पूरा हो चुका है। लेकिन इसी बीच दृष्टि आ जाती है, जहां पर दृष्टि बुलबुल को ये कहकर ताना मारने लग जाती है कि बुलबुल के चेहरे से तो हंसी हट ही नहीं रही है। हालांकि बुलबुल के लिए काफ़ी खुशी की बात है, लेकिन बुलबुल को सावधान रहना चाहिए, क्योंकि ऐसे में अगर बुलबुल इतनी ज़्यादा खुश रहने लगी तो बुलबुल की खुशियों को उसकी खुद की नज़र लग जाएगी। जहां पर दृष्टि इतना कहकर निकल जाती है, लेकिन यहाँ पर बुलबुल के मन में कई सारे सवाल आ जाते हैं कि आखिरकार दृष्टि ने ये सब कुछ क्यों बोला है, क्या कहीं दृष्टि के दिमाग में कोई दूसरा चाल घर तो नहीं कर रहा। जहां पर भगवान जी के सामने हाथ जोड़कर बुलबुल ये प्रार्थना करती हुई नजर आ रही है कि अब दृष्टि के वजह से कोई और विघ्न ना आए। भले ऐसे में ये देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है कि क्या करेगी दृष्टि। जानने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।